तो आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स बहुत ही कम सामान के साथ हम घर के बने डिफरेंट कलर्स के Fondant को यूज करके बनाएंगे एक बहुत ही स्पेशल, बहुत ही डिजाइनर सा लेडीज Theme cake.
इसको बनाने के लिए मैं यहाँ पर ट्रोपोलाइट का ऑल टाइम cake प्रीमिक्स यूज़ कर रही हूँ।
तो आज मैं एक केजी का केक बना रही हूँ, उसके लिए मैं अपने 250 ml वाले कप से तीन कप भर करके ये प्रीमिक्स लूंगी। आप कोई भी प्रीमिक्स ले सकते हैं, जिस भी ब्रांड का आप यूज करते हो, घर का ले सकते हैं, बट वजन उसका 360 ग्राम होना चाहिए। अब यहाँ पर तीन टेबल स्पून मैंने ऑयल डाला है, क्योंकि मार्केट वाले प्रीमिक्स में ऑयल कम जाता है। और अब पानी डाल करके इसका बनाएंगे स्मूथ सा बैटर। आप जो भी फ्लेवर का केक बनाना चाहें बना सकते हैं। मैं यहाँ पर वनीला फ्लेवर केक बना रही हूँ। और अब मैं सात इंची की केक टिन में इस बैटर को डाल करके इसे बेक कर लूंगी। ये सारी प्रोसेस आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं डिटेल में, सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो जब आपका केक स्पॉन्ज रेडी हो जाएगा ना फ्रेंड्स, उसके बाद उसको आपको ठंडा करना है। और जो उसकी ऊपर की लेयर होती है, जनरली हम पतली काटते हैं, बट यहाँ पर आज मैं थोड़ी सी मोटी लेयर काटूंगी। वो क्यों काट रही हूँ अभी आगे आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले देखिए इस लेयर को हम रिमूव कर देंगे और अंदर का स्पॉन्ज और जाली आप देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट जालीदार केक हमारा रेडी हुआ है। इसको साइड में रख देते हैं और बाकी के बचे हुए केक की लेयर्स को कट करके जिस भी फ्लेवर का आप केक बना रहे हो उससे रिलेटेड क्रश वगैरह डाल करके आप इसकी क्रम कोटिंग करके अच्छे से आइसिंग कर लीजिएगा। सभी के डिटेल मेथड आप चैनल पर मेरे देख सकते हैं। अब जो हमने टॉप लेयर रिमूव करके रखी थी साइड में, उसको हम लेंगे और इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। आप चाहें तो मिक्सी में भी इसका चूरा बना सकते हैं, बट ये इतना सॉफ्ट होता है हाथ से ही टूट जाता है। ये देखिए इस तरीके से। आपने अगर ध्यान दिया हो तो फ्रेंड्स, मैंने इसमें कोई भी कलर नहीं डाला, कोई एमल्शन यूज नहीं किया केक स्पॉन्ज में, सो that मुझे ये बिल्कुल व्हाइट यानी कि ऑफ वाइट कलर का मिक्सचर मिले। अब यहाँ पर मैंने एक बॉटल में ना चीनी की चाशनी भर के रखी हुई है, जो हमारी नॉर्मली मिठाइयों में यूज होती है, तो आप वो यूज कर सकते हैं। सभी के घर अभी दिवाली हुई है तो सभी के घर होगी ही, नहीं तो अगर कॉर्न सिरप है तो वो यूज कर लीजिए, ग्लूकोज सिरप है वो यूज कर लीजिए, न्यूट्रल जेल भी आप इसमें यूज कर सकते हैं। हमें एक चीनी की चाशनी जैसा सोल्यूशन चाहिए होता है जिसकी मदद से हम इस मिक्सचर को आटे की तरह गूंद सकें। ये देखिए जितना आपको चाहिए उतना ही आप इसमें ऐड कीजिएगा, इसको कोई मेजरमेंट नहीं है।
हमने इसे अच्छे से गूंद लिया है, कितना अच्छा सॉफ्ट डो।
और मैंने ये देखिए सॉफ्ट सा आटे जैसा डो तैयार कर लिया है। अब जितने भी कलर्स का आप Fondant बनाना चाहते हो, आपकी जिस भी थीम का केक है उस हिसाब से आप इन्हें डिवाइड कर लीजिएगा। और इसके अंदर अब आप जेल कलर, लिक्विड कलर डाल करके इसे कलरफुल बना सकते हैं। देखिए मार्केट वाले Fondant में तो केवल जेल कलर ही डालता है, बट यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है, आप लिक्विड कलर भी यूज कर सकते हैं, बट ध्यान से आपको यूज करना होगा सो that ये ज्यादा गीला ना हो जाए। तो वैसे तो ऑप्शन जेल कलर का बेस्ट है, एक से दो ड्रॉप में काफी अच्छा ब्राइट कलर आ जाता है। मैंने दो ड्रॉप रेड कलर के डाले और कितना बढ़िया देखिए रेड Fondant रेडी हुआ है। और ऐसे ही आप डिफरेंट कलर्स के Fondant बना सकते हैं, जैसे मैंने रेड बना लिया है, ब्लू बना लिया है। जिस भी थीम का आप केक बना रहे हैं ना उसी से रिलेटेड बना लीजिएगा।
तो देखिए ये ब्लू वाला Fondant भी हमारा रेडी हो गया है। तो बहुत ही प्यारा देखिए कलर आया है, कहीं भी कोई क्रैक नहीं है और इस तरीके से मैंने कुछ कलर्स के हम बना लिए हैं। तो आज हम ladies special makeup theme cake बना रहे हैं फ्रेंड्स। अब उससे रिलेटेड हम बनाएंगे टॉपर्स इसी Fondant को यूज करके। तो ये Fondant फ्रेंड्स अगर आप ऐसे ही बेलेंगे ना तो ये आपसे टूट जाएगा, इसमें क्रैक्स भी आ जाएंगे क्योंकि इसके अंदर कोई फ्लेक्सिबिलिटी तो होती नहीं है, हमने कुछ ऐसा इसमें डाला ही नहीं है। तो आपको प्लास्टिक शीट की मदद से इसे रोल करना होगा, फिर उसको बेलना होगा और फिर उसके हिसाब से ही आपको अपने टॉपर्स को बनाने होंगे। जैसे मैंने यहाँ पर एक रेक्टेंगल शेप का ये ब्लैक कलर का Fondant रेडी किया है कट करके, और अब इसके ऊपर मैं मेकअप की किट वाला आइटम बना रही हूँ। तो अब जितने भी कलर्स आपने बनाए हैं उनको थोड़ा थोड़ा बेल लीजिएगा और नोजल की मदद से इनके सर्कल्स को कट करके आप रेडी कर लीजिएगा और फिर इनको उस स्ट्रिप के ऊपर हम स्टिक करेंगे। ये देखिए, तो कुछ कलर जो मैंने बनाए थे उन्हीं के रेडी किए हैं और हल्का सा चीनी का चाशनी या कॉर्न सिरप, ग्लूकोज सिरप लगा करके आप इन्हें स्टिक कर लीजिए। तो हमारी जो आई शेडो की किट होती है ना वो मैंने रेडी की है। ऐसे ही आप और भी डिफरेंट टाइप्स के जो टॉपर्स होते हैं मेकअप के वो बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर ब्लैक Fondant को फिर से बेला है, उसको सर्कल शेप में कट किया है और अब इनसे थोड़े से छोटे साइज के हम गोले और कट करेंगे। तो जो नॉर्मल हमारा केक का Fondant बना था ना जिसमें हमने कोई भी कलर नहीं डाला था, उसका मैं सर्कल कट कर रही हूँ। तो एकदम फेस पाउडर की लुक देगा, ये देखिए। और इसको इस पर स्टिक कर देंगे तो ये दो हमारे एक आई शेडो का और ऐसे ही फेस पाउडर का बन गया। ऐसे ही आप और भी चीजें बना सकते हैं, जैसे कि अब मैं बना रही हूँ लिपस्टिक। तो उसके लिए मैं ब्लैक Fondant का एक रोल रेडी करूंगी, उसको कट कर लेंगे। अब इसके ऊपर एक ग्रे कलर का Fondant का गोला लगाएंगे और ये ग्रे कलर फ्रेंड्स बहुत आसानी से बन जाता है। बस जस्ट आप नाम का ब्लैक कलर टच कीजिएगा अपने Fondant पे। ऐसे ही रेड वाले Fondant को रोल किया है, सेम उतने ही सर्कल का गोला बनाया मैंने जैसे पहले बनाया था, और उसको थोड़ा सा चाकू से ना तिरछा कट दे देंगे जैसे लिपस्टिक में होता है, और फिर इसको हम इसके ऊपर स्टिक कर देंगे। तो ये हमारी बन जाएगी लिपस्टिक। बट काफी बड़ा पीस होने की वजह से शायद ये निकल जाए तो आप टूथपिक लगा दीजिएगा ऐसे। तो ये हमारी लिपस्टिक बन गई। अगर आपका केक बड़ा है तो आप दो से तीन शेड की लिपस्टिक बना सकते हैं, मैंने एक ही बनाई है और इस पर एक ऐसी स्ट्रिप लगा दी है सो that इस पर हम नाम लिख सके। तो ये हमारी लिपस्टिक भी रेडी है। ऐसे ही और भी चीजें बना सकते हैं, जैसे कि नेल पेंट की बॉटल। तो मेरे पास ये जो ब्लू वाला Fondant है ना, ब्लू नहीं ये ग्रीन ही लग रहा है फ्रेंड्स, क्योंकि हमारा जो केक था वो क्रीम कलर का था। तो इसके ऊपर देखिए मैं बॉटल की शेप दे रही हूँ, थोड़ी सी नीचे गोल बनाई, फिर ऊपर एक कवर बनाया और एक ब्लैक कलर का इसका ऊपर का जो ढक्कन होता है ना जिससे हम नेल पेंट लगाते हैं वो, और इसको भी टूथपिक से सिक्योर करेंगे सो that ये स्टिक रहे। तो ये हमारी नेल पेंट भी हो गई, इसके ऊपर भी एक स्ट्रिप लगा देंगे ताकि हम यहाँ पर नाम लिख सकें। और अब हम बनाते हैं दूसरा टॉपर जो होता है हमारा मेकअप ब्रश। तो उसके लिए ब्लैक Fondant मैंने लिया है, उसकी थोड़ी लंबी सी हमने सिलेंड्रिकल स्ट्रिप बनाई है, उसके आगे ग्रे कलर का Fondant लगा दिया है। अब यहाँ पर जो हमने येलो Fondant बनाया था ना, हल्का सा ऑरेंज शेड का, उसको लिया है, उसको थोड़ा सा कॉनिकल शेप में हम यहाँ लगाएंगे और इसके आगे के पार्ट में ना टूथपिक से थोड़ा थोड़ा इस तरीके से टेक्सचर दे देंगे, जैसे लगेगा कि ये ब्रश है। तो ये देखिए मेकअप का ब्रश हमारा रेडी हो जाएगा। इसको भी उठा करके हम रख देंगे, बट पहले टूथपिक ज़रूर लगा दीजिएगा सो that ये सिक्योर रहे। ये देखिए तो कितने प्यारे ये टॉपर्स लग रहे हैं ना फ्रेंड्स। इसके ऊपर भी मैंने एक स्ट्रिप लगा दी है ताकि मैं यहाँ पर जो ब्रांड का नाम है वो लिख सकूँ। अब हम बनाएँगे अपना नेक्स्ट टॉपर, जो है हमारा ऐसे ही आई शेडो वगैरह लगाने का ब्रश। तो ब्लैक Fondant की मैंने एक सिलेंड्रिकल स्ट्रिप बनाई है, दोनों तरफ़ क्रीम कलर का Fondant लगा दिया है। तो ये हमारा हो गया मेकअप लगाने का ब्रश रेडी। तो ऐसे ही फ्रेंड्स आप और भी डिफरेंट टाइप्स के मेकअप के थीम से रिलेटेड टॉपर्स बना सकते हैं। अब यहाँ पर मैं एक शॉपिंग बैग बना रही हूँ। तो जो मेरा रेड Fondant था ना, उसको मैंने बेला है, उसकी एक स्क्वायर सी स्ट्रिप कट की है। और अब ऐसे ही एक और बना लूँगी, क्योंकि थैले में दोनों आगे और पीछे की तरफ़ पार्ट होता है ना, तो थोड़ी सी ओरिजिनल लुक आएगी। तो ये बैग का हमारा जो थैला होता है उसका बॉडी बन गया है। अब इसके ऊपर जो हैंडल्स होते हैं वो बनाएँगे। तो कलर कॉम्बिनेशन आप अपनी चॉइस का ले सकते हैं। मैंने ऑरेंज, रेड और ये ऑफ वाइट कलर लिया है। और इसके बाद क्रीम कलर के Fondant का स्क्वायर सा एक पीस बना करके मैंने अंदर रख दिया है, सो that लगे हमारा जो शॉपिंग का बैग है वो भरा हुआ है, खाली नहीं है। और ये देखिए लग रहा है ना इसके अंदर कोई आइटम है। और अब लगा देंगे इसका हैंडल। तो ये हमारा शॉपिंग बैग भी रेडी हो गया। और इसके ऊपर भी ना एक स्ट्रिप लगाएँगे सो that हम इसके ऊपर कुछ लिख सकें। इसे भी वहीं प्लेस कर देते हैं। और इन Fondant को फ्रेंड ऐसा नहीं है आपको उसी वक्त बनाना है जब केक बनाना है, आप जब भी आपके पास टाइम हो आप बना लें और फिर केक पर प्लेस कर दें। और ये तो आप फ्रिज में भी रख सकते हैं, इसको कोई भी हार्म नहीं होगा फ्रिज में रखने से। मार्केट वाले Fondant को रखने से तो स्वेटिंग हो जाती है, बट ये टोटली सेफ है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स अब मैं बना रही हूँ एक लेडी। मुझे जिसका ये केक बनाना है ना, उन्होंने स्पेशल थीम दी थी कि इस तरीके का बनाइएगा। तो एक गर्ल या लेडी जो भी मान लीजिए आप टॉपर बनाना है। तो यहाँ दो सिलेंड्रिकल शेप्स की मैंने लेग्स बनाई है, एक ब्लैक कलर के Fondant को बेला है और ऐसे ही हल्का फुल्का सर्कल शेप दिया है, प्रॉपर नहीं दिया है। बीच में एक गोला कट कर लिया है और यहाँ पर ना कुछ प्लेट्स में बना दूँगी सो that ये लगेगा कि एक स्कर्ट है। ये देखिए इस तरीके से। वैसे तो फ्रेंड्स मार्केट में इन टॉपर्स को बनाने के काफी सारे सिलिकॉन के मोल्ड आते हैं, बट सभी के पास वो नहीं होते और कभी-कभी ऐसे ऑर्डर आते हैं, तो क्यों इतना खर्चा करना जब आप ऐसे भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए अब इसकी बॉडी पार्ट बनाऊँगी लेडी का, तो आप समझ सकते हैं मैं क्या बना रही हूँ। और अब इसके ऊपर ड्रेस बनाऊँगी रेड कलर का, इसको टॉप पहनाऊंगी। तो ये देखिए मैंने रेड कलर की स्ट्रिप कट की है और इसको मैं इस तरीके से लगाऊँगी, बीच में थोड़ा सा कर्व दूँगी सो that ये ऑफ शोल्डर वाली ड्रेस लगे। और ये देखिए नीचे हमने बॉडी को अच्छे से शेप दिया था तो बाहर भी बहुत अच्छी शेप आई है। और ऐसे ही हम बाकी की डिटेलिंग भी कर लेंगे। आगे और पीछे दोनों तरफ ही आपको लगाना है। और अब स्लीव्स बना देंगे, लेग्स हम बना चुके हैं, फिर ऊपर का बॉडी पार्ट बनाएँगे, सारी चीजें हम ऐसे ही बनाएँगे। तो अब मैं इस टॉपर के हैंड्स बनाऊँगी। जब भी आप लेग और हैंड्स बनाए ना, बराबर की ही आपको स्ट्रिप कट करनी है सो that symmetry आपकी प्रॉपर आएगी। देखिए मैंने यहाँ पर हैंड्स बनाए हैं, एक को एक के ऊपर चढ़ा करके रखा है। अब यहाँ पर मैंने नेक बनाई है, एक फेस बनाया है, उसके ऊपर मैं आईज लगा रही हूँ, नोज और ये सारी चीजें हम लगा लेंगे। आप वीडियो में दिखाए अनुसार इसी तरीके से बनाइएगा। ये देखिए आईज के लिए मैंने ब्लैक Fondant यूज किया है और थोड़ा सा कार्टून स्टाइल वाला ही हम बनाएंगे फ्रेंड्स, क्योंकि इतनी प्रोफेशनल जो है क्रिएटिविटी मेरी भी नहीं है कि मैं प्रॉपर फेस बना सकूं। तो एक नॉर्मल सा जैसे एक गर्ल का फेस लगता है वैसे ही मैंने बनाने की कोशिश की है। अब इसके बाल बनाएंगे तो बाल पर थोड़ी सी ओरिजिनल लुक आए उसके लिए मैं क्या करूंगी, ब्लैक कलर के Fondant से ना पतली पतली इस तरीके से स्ट्रिप्स बना लूंगी और इनको बिल्कुल पास पास लगा देंगे तो ये थोड़े बालों का टेक्सचर देगा। ये देखिए बहुत सारे मैंने बना लिए हैं। अब बाल को लगाने के लिए एक ब्लैक कलर की Fondant का पार्ट लेंगे और इसको जहां पर हम बाल लगाते हैं ना वहां लगा देंगे और इनके ऊपर ये जो स्ट्रिप्स हमने बनाई है इनको प्लेस करेंगे तो बहुत ही ओरिजिनल सी एक लुक आपके इस फेस पर आएगी। अभी मैं एक एक करके सभी को प्लेस कर देती हूँ, ये देखिए। और बस ध्यान रखिएगा कि शेप प्रॉपर मेंटेन रहे फेस की, कहीं भी कुछ मिसमैच ना हो। आप सभी जानते हैं हमको कैसे इसे बनाना है, ये देखिए। और अब बाल बना दिए हैं तो थोड़ी सी हेयर की एसेसरीज लगा देते हैं, तो मैंने वो भी लगा दी है। और अब सारे टॉपर्स हमारे रेडी हो गए हैं और जो मेकअप के टॉपर्स थे वो भी सारे रेडी हैं। जो हमने स्ट्रिप्स लगाई थी ना फ्रेंड्स, अब इनके ऊपर हम कुछ नाम लिख देंगे। किसी भी ब्रांड का नाम आप लिख सकते हैं, जैसे मेरे पास ये एडिबल पेन है और इससे मैं मैक लिख रही हूँ। आप सभी जानते हैं ये एक बहुत ही फेमस ब्रांड है, तो मैं उसी को लिख देती हूँ। जहां जहां हमने स्ट्रिप्स लगाई है सभी पर मैं एम ए सी लिख दूंगी। ये देखिए बैग पर मैंने गुच्ची का बैग लिखा है फ्रेंड्स, सो that हमारा केक बहुत ही महंगा और ब्रांडेड बने। अब यहाँ पर जो केक की हमने आइसिंग की थी ना, उसके एक साइड में हम पहले गर्ल को बिठाएंगे। तो पहले लेग्स को इस तरीके से लटका देंगे जैसे वो लगे केक पर बैठी हुई है। और लेग्स को लगाने के बाद इसका स्कर्ट वाला पार्ट इस पर प्लेस करेंगे, तो ऐसा लगेगा कि स्कर्ट पहना हुआ है। अब इसके ऊपर बाकी के बॉडी पार्ट को लगाएंगे, बट सारे पार्ट्स हमारे स्टिक रहे उसके लिए एक टूथपिक इसमें इंसर्ट करेंगे, जितनी भी आप कर सके केक के नीचे तक। फिर उसके बाद हम बॉडी का पार्ट इसमें इंसर्ट करेंगे। धीरे धीरे आपको ये काम करना है। ऐसा करने से ना फ्रेंड्स आपका टॉपर गिरेगा नहीं, तो ये काम आप जरूर कीजिएगा क्योंकि Fondant में वजन होने से ना कभी कभी वो गिर जाता है। अब लगा देंगे एक नेक का पार्ट, अब फेस लगाएंगे और फाइनली इसके बालों को थोड़ा सा सेट कर देंगे। और आप चाहें तो इसको कोई एसेसरीज पहना सकते हैं, जैसे मैं एडिबल पर्ल से इसकी नेकलेस बना रही हूँ, हाथों में बेंगल्स पहना सकते हैं आप। तो ये गर्ल टॉपर हमारा बैठ गया है। अब जितने भी टॉपर्स हमने बनाए हैं ना उनको भी एक एक करके बैक साइड में जो केक की स्पेस है वहां प्लेस करेंगे। तो बैग को मैं चाहती हूँ कि थोड़ा स्टैंडिंग पोजीशन में रहे, तो उसके लिए मैंने उसमें टूथपिक लगाई है। आप लिटा करके भी रख सकते हैं, बट कुछ कुछ चीजें अगर आप खड़ी भी रखेंगे तो अच्छा इफेक्ट आपके केक पर आएगा। ये जो आई शेडो वाली किट है उसको मैंने प्लेस कर दिया है। ऐसे ही face powder, face makeup, brush, nail paint, lipstick सभी को हम रख देंगे। आप चाहें तो फ्रेंड्स नीचे जो बेस है ना उस पर भी कोई कलर दे सकते हैं, बट व्हाइट रखेंगे ना तो यकीन मानिए जितने भी कलर्स अब आप ऊपर लगा रहे हैं ना वो बहुत ही ज्यादा ब्राइट और उठे हुए लगेंगे। तो एक बार इसे जरूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर नेल पेंट को भी मैं खड़ा रखूंगी, लिपस्टिक को भी मैं खड़ा रखूंगी, इसलिए मैंने टूथपिक लगाई है।
ये देखिए, सारे टॉपर से अच्छा खासा केक हमारा फिल हो गया है। लास्ट में मैंने ब्रश भी रख दिया है। कोशिश कीजिएगा जहां पर आप कोई भी चीज रख रहे हैं ना, उसको वहीं रखा रहने दें, उसे बाद में इधर उधर शिफ्ट ना करें, उससे जो केक है आपकी उसकी फिनिशिंग खराब होती है। तो सारे टॉपर्स मैंने लगा दिए हैं। नीचे की तरफ अब मैं रेड कलर का एक रिबन लगाऊंगी। ये नॉन एडिबल होता है फ्रेंड्स, कहीं भी आपको स्टेशनरी और फैंसी जहाँ सामान मिलता है वहां मिल जाएगा। मैंने ये पोल्का डॉट वाला रिबन लिया है। तो पूरे केक पर लगाने के बाद अब मैं इस पर बनाऊंगी बॉर्डर। बॉर्डर आप वो कलर चूज कीजिएगा फ्रेंड्स जो आपके पूरे केक पर ना हो। जैसे मेरे केक पर पर्पल कलर मैंने यूज नहीं किया है, तो उस कलर की मैंने क्रीम बनाई है, सिंपली पर्पल कलर डाल करके star nozzle लगाया है और ऊपर बॉर्डर बना दिया है। और साइड में थोड़े थोड़े इस तरीके से फ्लावर बना दूंगी, उन पर एडिबल बीड्स लगा दूंगी। और नीचे की तरफ भी आप चाहें तो बॉर्डर बना सकते हैं, बट रिबन लगाया है तो वो छुप जाएगा, इसीलिए मैं पाइपिंग बैग में ना हल्का सा छेक कट करके पर्ल वाला बॉर्डर बना दूंगी। यकीन मानिए ये बहुत ही सुंदर लगता है। और व्हाइट से भी आप बना सकते हैं काम, बट देखिए मेरे कॉम्बिनेशन के हिसाब से पर्पल बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है। और मेरे पास यहाँ कुछ कलरफुल बीड्स हैं तो वो भी मैं साइड में प्लेस कर देती हूँ, क्योंकि एक लेडी का केक है और कलरफुल तो होना ही चाहिए। ऊपर मैंने सिल्वर बॉल्स डाल दिए हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा लेडीज स्पेशल घर के बने Fondant का केक जो है बहुत ही अच्छे से रेडी है फ्रेंड्स। यकीन मानिए बेकरी में अगर आप ये केक बनवाएंगे ना तो हजार डेढ़ हजार से नीचे आपको कोई नहीं बना कर देगा। और आप देख ही सकते हैं इसे हमने कैसे बनाया है। और इसके आप आराम से 800 से 900 रुपए एक केजी केक के लिए चार्ज कर सकते हैं, नॉर्मल वनीला फ्लेवर के। वहीं अगर आपने chocolate cake ये बनाया है तो उस हिसाब से आप सौ डेढ़ सौ एक्स्ट्रा भी चार्ज कर सकते हैं। तो आई होप आज की वीडियो से आपने काफी कुछ नया सीखा होगा। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नया सीखने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।